हाय दोस्तों, कैसे हो आप सभी। तो आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ एक बेस्ट माइक्रो कैप कंपनी जो आने वाले वक्त में एक तरह से कंपाउंडर बन सकता है। लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव के हिसाब से मिनिमम टाइम फ्रेम आपका पाँच साल के नीचे नहीं होना चाहिए कोई भी माइक्रो कैप कंपनीज में अगर आप निवेश करने का प्लान करें। और सबसे इंपॉर्टेंट उस कंपनी का बिजनेस काफी अच्छा होना चाहिए। इस कंपनी के ऊपर मैंने ऑलरेडी रिसर्च बहुत पहले कवर किया था। अब इस कंपनी में जो चेंजेस आ रहा है उसके हिसाब से मैं डिस्कस करने वाला हूँ, राइट। तो ये कंपनी को क्यों बाय करना चाहिए, तो मैं बात कर रहा हूँ Sjs enterprises limited company के बारे में, जो कि one of the leading player है आपका डेकोरेटिव एस्थेटिक इंडस्ट्री के अंदर में। आप जानते हो कि auto sector last two to three year से काफी ज्यादा हेडविंड फेस कर रहा है और रिसेंटली इसमें टेलविंड देखने को मिला है, डिमांड सडनली जो सर्ज हो रहा है, राइट, सेल्स इंक्रीज हो रहे हैं। सो, ये कंपनी आपका एक्सपेक्टेड है कि आने वाले टाइम में अच्छा कर सकता है, जो मैं और डिस्कस करूंगा, आपको ले चलूंगा। ये कंपनी आपका इलेवन प्रोडक्ट कैटेगरी इंक्लूड करता है, क्रोम प्लेटेड पार्क हो गया, वेयर सेवन मार्केट को ये मतलब एक तरह से बिजनेस जनरेट करता है, टू व्हीलर से, पैसेंजर व्हीकल से, आपका medical device, farm equipment etcetera industry में ये कंपनी कैटर करता है। ये कंपनी डिजाइन टू डिलीवर सब कुछ करता है, पंद्रह दिन से लेकर के I think one I think something जो हम, हम आगे देखेंगे, जहां पे कंपनी में टोटल सिक्स थाउजेंड एस के यूज है, ट्वेंटी वन कंट्रीज में ये कंपनी एक्सपोर्ट करती है विथ एवरेज रिलेशनशिप जो इनका कस्टमर के साथ है, जो टॉप टेन है, मोर देन टेन इयर्स के ऊपर का देखने को मिल रहा है। तो मैं आपको स्क्रीन शेयर कर देता हूं। तो let me share my screen. तो about Sjs enterprises limited के बारे में जो मैंने आपको यहाँ पे कहा कि फिफ्टीन डेज से लेकर के सिक्स मंथ के आसपास का डिजाइन टू डेवलपमेंट इनका फेस है। अब इस कंपनी के अंदर में क्या चेंजेस आ रहे हैं जिसके ऊपर मैं बुलिश हूँ, तो यहाँ पे हम देखेंगे ऑर्डर बुक, फाइनेंशियल हम नंबर वहां बाकी का चेक कर लेंगे। सो कंपनी के पास करंटली जो ऑर्डर बुक है ऑलमोस्ट 90% ऑफ एफ वाई ट्वेंटी थ्री जो फोरकास्टेड रेवेन्यू दो हज़ार तेईस का है, मतलब जो दो हज़ार तेईस में जो फोरकास्ट किया गया उसका ऑलमोस्ट 90% ऑर्डर बुक इनके हाथ में। और क्या क्या रीजन है जिसके वजह से आ, जो ये रेवेन्यू जनरेट होगा। पहला की customer growing mega accounts and driving export, expanded business in USA, winning business from two new plants of Whirlpool. जो वर्लपूल जो यूएसए में उनका जो दो प्लांट है वहां से उनको एक तरह से बिजनेस मिला है। इन्होंने न्यू ज्योग्राफी में एंटर किया है Argentina with a new order win from Eladio, a leading manufacturer of domestic appliances in Latin America, right? So ये कुछ है। SJS continuous growing with a mega accounts, uh, winning new orders from uh, Continental, uh, Marley, uh, जो दूसरे दूसरे क्लाइंट है बड़े बड़े, मतलब बड़े बड़े जो uh, आपका कंज्यूमर इक्विपमेंट से लेकर के ऑटो स्पेस में जो डील करते हैं वहां से। उसके बाद ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि focus on new product development and technology, जहां पे कंपनी का आप जानते हो कि quality, cost, design and deliver ये कैपेबिलिटी से बिलोंग करते हैं और कि न्यू प्रोडक्ट पे हमेशा फोकस करते हैं। उसके बाद कंपनी का जो मार्जिन ऑलमोस्ट मेंटेन है, इबिटा हो या पार्ट, जो हम आगे चेक करेंगे। यहाँ पे इस कंपनी के की क्लाइंट्स अगर हम देखें तो यहाँ पे अर्जेंटीना में जो रिसेंटली एलेडियो जो इन्होंने एक तरह से जो इनको ऑर्डर बुक मिला वहाँ से, वर्लपूल हो या जो दूसरी बड़ी बड़ी ग्लोबल ओईएम कंपनीज है, आपका कंज्यूमर इक्विपमेंट्स हो से लेकर के ऑटो स्पेस इक्विपमेंट की अगर हम बात करें, राइट। इस कंपनी का अगर यहाँ पे रिसेंटली लास्ट थ्री क्वार्टर से किस तरह से परफॉर्मेंस रहा है, अगर आप देखोगे जून थर्टी जून ट्वेंटी ट्वेंटी वन की अगर हम बात करें तो किस तरह से कंपनी का एबिटा मार्जिन कंटिन्यूसली इंक्रीज हुआ, twenty four point seven percent, twenty five point three percent, twenty six point four percent. तो कंटिन्यूसली कंपनी का एबिटा मार्जिन भी इंप्रूव हो रहा है। वहीं पे कंपनी का जो प्रॉफिट मार्जिन है, PAT margin is also increasing despite of inflation pressure जो बहुत सारी कंपनीज को फेस करना पड़ रहा है, twelve point six percent, fourteen point six percent, fifteen point four percent. तो कंटिन्यूसली कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन भी इंक्रीज हो रहा है। यहाँ से क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे अगर देखें तो काफी अच्छा खासा जंप है, ऑलमोस्ट 82 बेसिस पॉइंट से इंक्रीज हुआ है। एबिटा वहीं पे 106 बेसिस पॉइंट से इंप्रूव हुआ है, राइट, क्वार्टर क्वार्टर पे। अभी आउटलुक मिड टर्म अगर हम देखें तो ऑर्गेनिक ग्रोथ ये कंपनी एक्सपेक्ट करती है कि 25% सीएजीआर से ग्रोथ होगा बेस्ट इन क्लास जो मार्जिन की वजह से। उसके लिए कंपनी क्या करेगी, 20% क्यों ग्रो हो सकता है इनका, वो भी ऑर्गेनिकली, राइट। तो यहाँ पे कैपेसिटी एक्सपांशन, यहाँ पे expand chrome plating capacity to meet higher demand pipeline, जो डिमांड कंटिन्यूसली इंक्रीज हो रहा है उसको मीट करने के लिए ये कैपेसिटी एक्सपांशन करने वाले हैं क्रोम प्लेटिंग के अंदर में। क्रोम प्लेटिंग जो गाड़ी के अंदर में छोटा छोटा पार्ट होता है या और टू व्हीलर थ्री व्हीलर या अलग अलग कंज्यूमर इक्विपमेंट में, उसकी मैं बात कर रहा हूँ, स्टील का होता है या अलग अलग प्रोडक्ट कैटेगरी का होता है, right. Double from plating capacity to support revenue of 300 crore from current 130 crore capacity. मतलब अभी के टाइम पे जो भी ये क्रोम प्लेटिंग का जो कैपेसिटी उससे 130 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू जनरेट करते हैं। ये आने वाले वक्त में एक्सपेक्ट करें कि कम से कम इससे 300 करोड़ का बिजनेस जनरेट करेंगे और उसके लिए कंपनी 100 करोड़ के आसपास स्पेंड करने वाला है, कैपेक्स करने वाला है, तो, दो साल से लेकर के ऑलमोस्ट ढाई साल के बी, मतलब डेढ़ साल से लेकर के दो साल के बीच में, to funded largely internal accrual से, मतलब पूरा का पूरा इनका जो कैश इक्विवेलेंट है इंटरनली, बाहर से कुछ ये रेज नहीं करने वाले, जिनका पैसा है उससे ही करने वाले, जिससे कंपनी का return on capital employed company expect करी 20% तक कंपनी मेंटेन करके रखी despite of micro cap company, right. So global presence increase करे, जो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया, टर्की, ब्राजील, अर्जेंटीना एक्सेट्रा। तो एक्सपोर्टिंग बिजनेस भी ग्रो होगा जो इनके टॉप लाइन को कंट्रीब्यूट करेंगे, नए प्रोडक्ट पे फोकस कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी पे फोकस कर रहे हैं, राइट, कस्टमर बेस इंक्रीज कर रहे हैं। तो ये कुछ फैक्टर है जिसके वजह से कंपनी को लगता है कि आने वाले टाइम में कंपनी काफी अच्छा खासा रेवेन्यू रिपोर्ट करेगी, राइट। आउटलुक 23, उसके लिए क्या क्या कर रहे हैं, जैसे कि मर्जर एक्विजिशन का हो गया ऑलरेडी और उसको इंटीग्रेट कर चुके हैं एक्सोटिक बिजनेस करके जिन्होंने एक्वायर uh, किया था, जहां पे ये फोकस अभी कर रहे हैं build capability in adjusted new aesthetic product category, जहां पे आपका मॉड्यूलर हो गया या मॉड्यूलर इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, प्लास्टिक इंजेक्शन मोल्डिंग हो गया, expand present consumer related industry हो गया, वहां पे फोकस कर रहे हैं। फिर enter new geographies and OEM to chrome plating, right. तो इनका कुछ इन्होंने स्ट्रैटेजी ऑलरेडी प्लान करके रखा है।
एक चीज नोटिस करना, जब भी कोई आप माइक्रो कैप कंपनी स्टडी करो जो 1500 से लेकर के 2000 करोड़ के भी नीचे हो, राइट, और उस बेसिस पे company continuously quarter results, con call सब कुछ रिलीज करती है और कंपनी जो भी एक्शन कहता है उसको कम से कम 2-3 क्वार्टर आप ऑब्जर्व करो, जो उन्होंने प्रॉमिस किया था वो कंपनी डिलीवर कर रही है कि नहीं। जैसे कि लॉरस लैब में कंपनी के मैनेजमेंट ने प्रॉमिस किया था वो चीज डिलीवर कर रहे हैं, इसके लिए कंपनी के अंदर में चेंजेस आ सकता है लॉन्ग टर्म में, जो मैंने रिसेंटली शॉर्ट वीडियो बना करके डाला था, आप जाकर के देख सकते हो। आउटलुक क्या एक्सपेक्ट करें एफ वाई ट्वेंटी थ्री का? टू व्हीलर में जो इंडस्ट्री है जहाँ पे 10.9% से डी ग्रोथ है फिलहाल एफ वाई ट्वेंटी टू के अंदर में, जो कि एफ वाई ट्वेंटी थ्री में it's expected to grow 15.6% volume, right. वहीं पे Sjs का बिजनेस एक्सपेक्टेड टू रेवेन्यू 43.3% के आसपास ग्रो हो सकता है, मतलब ये इंडस्ट्री का है and this is how the Sjs का business likely to grow, right. और वहीं पे पैसेंजर व्हीकल से 28.8% के आसपास, तो Sjs expect 25% revenue growth account of expected positive outlook for two wheeler, passenger vehicle and consumer durable, जो सीडी का इनका बिजनेस है। तो प्रीमियमाइजेशन करने वाले हैं, मतलब जो भी प्रोडक्ट है उसके ऊपर प्रीमियम चार्ज करने वाले हैं, न्यू कस्टमर विन कर रहे हैं, एक्सपोर्ट इंक्रीज कर रहे हैं, जिससे कम, इस कंपनी का हायर सेल्स नंबर ये रिपोर्ट कर सकते हैं। हायर विजिबिलिटी क्योंकि करंट ऑर्डर बुक भी काफी बेहतर है, जो कि 90% एफ वाई ट्वेंटी थ्री का जो फोरकास्टेड रेवेन्यू है, जो कि मे बी अलग अलग सी ए जी आर और दूसरे मेथड से हम फोरकास्ट करते हैं, और रेवेन्यू के क्लोज आ चुका है। मतलब एक्सपेक्टेड एक कंपनी का अर्निंग ग्रो होगा, ईपीएस ग्रो होगा। Strong moat, strong profit margin, expected operating leverage drive PAT growth of 30% year on year going ahead. तो ये कंपनी का एक्सपेक्टेशन है। तो fundamentally wise company seems to be a very good for investment. लेकिन ये स्टॉक uh, कब बाय करना चाहिए था वो चीज भी आपको नोटिस करना है। ये स्टॉक को अभी से नहीं, मैं बहुत पहले से फोकस कर रहा हूँ, आपको याद होगा आईपीओ के टाइम से फोकस कर रहा हूँ, और एवरी डिप पे ये स्टॉक को ऐड करने के लिए मैंने कहा है, right. So let's go on, यहाँ पे आ जाते हैं Sjs अभी के टाइम पे आप देख रहे हो छह टक्का परसेंट, छह, छह परसेंट का अपर, मतलब ऊपर गया था, फाइव ट्वेंटी टू रुपीज के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है। लो बनाया था तीन सौ चालीस रुपए का, जब इसका आईपीओ आया था उसके बाद स्टॉक कंटिन्यूअसली नीचे गिरने लगा था। और बिजनेस काफी अच्छा होना तो डरने की बात नहीं, बहुत सारे बिजनेसेस हैं जो अच्छा रहते हैं लेकिन उनको टाइम लगता है कि वो क्या चीजें वो आने वाले टाइम में डिलीवर करेंगे, राइट। तो वो स्टॉक नीचे आया, राइट। उस टाइम पे आई थिंक थ्री फोर्टी, तो उस टाइम पे मार्केट कैप भी कंपनी का थाउजेंड या ट्वेल्व हंड्रेड करोड़ के आसपास आ चुका था, राइट। यहाँ पे कंपनी का return capital employed return equities काफी बेहतर है, राइट। यहाँ पे फेस वैल्यू दस के आसपास है, कंपनी के अंदर नंबर ऑफ शेयर्स 3.04 करोड़ के आसपास, मतलब ज्यादा फ्री फ्लोट कम है। तो इसको अभी के लिए बाय करना लॉन्ग टर्म में काफी बेहतर साबित हो सकता है, क्योंकि फेस वैल्यू दस है तो स्प्लिट होने की भी हायर प्रोबेबिलिटी होता है, क्योंकि एस्ट्रल पॉलिटेक्निक को जो एक टाइम पे सात रुपए का स्टॉक था, आज चौबीस सौ पच्चीस रुपए का स्टॉक, पच्चीस सौ का स्टॉक है। तो ऐसे कुछ कंपनीज आप आज आइडेंटिफाई करो और पंद्रह साल तक उसको होल्ड करो, मतलब कुछ investment, I am not talking कि पूरा का पूरा आप इन्वेस्टमेंट ही करो, क्योंकि मैं खुद पर्सनली स्विंग ट्रेड करता हूं, तो कम से कम साठ रुपए आप स्विंग करो या 60 रुपए इन्वेस्ट करो, राइट, तो वो चीज आपको लॉन्ग टर्म में कंपाउंडिंग का फायदा देगा। ऐसे बिजनेस को आइडेंटिफाई करो, राइट। अभी यहाँ पे आप नोटिस करना कि कंपनी का how the company is doing in terms of operating margin, company is able to maintain 30% के आसपास कंपनी मेंटेन कर पा रहा है। Earning price per share is continuously growing 3.31, 4.48, 4.55, 4.7 और ये 5, तो ऑलमोस्ट कंपनी का earning price per share quarter quarter increase होगा। ऑर्डर बुक काफी स्ट्रांग है जिससे कंपनी और अच्छा नंबर रिपोर्ट करेगा। सो लाइकली चांसेस कि कंपनी अच्छा नंबर रिपोर्ट करे तो स्टॉक प्राइस में मे गो टू 700 और 750 इन शॉर्ट रन, मतलब मे चांसेस कि 6 टू 1 मंथ, 1 ईयर के अंदर में ये 700 750 को भी क्रॉस कर सकता है, हायर प्रोबेबिलिटी है। जिससे आपसे यहाँ पे आप ईपीएस अगर देखो 12, अ, 13, 15, 17, 19, राइट, तो कंटिन्यूसली कंपनी का ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी कंपनी अच्छा नंबर रिपोर्ट कर रही है। वहीं पे कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेशन अभी के टाइम पे आप देखो 58, 58, 56, तो मेरे ख्याल से आने वाले टाइम में जिस तरह से ऑर्डर बुक है कैश फ्लो और अच्छा नंबर रिपोर्ट करेगी, जिस हिसाब से कंपनी का नया प्रोडक्ट लॉन्च हो रहा है, कंपनी नए ज्योग्राफीज में एंटर कर रही है, तो cash flow from operation may will go to 80 crore in coming years. एक डेढ़ साल के अंदर में आपको 80 करोड़, 60, 65 करोड़, उसके बाद 80, फिर 90, फिर 100 करोड़, इस हिसाब से कंपनी का रैली करेगा। <clears throat> नाउ लुक एट कंपनी के अंदर में जो एफआईआई और डीआईआई का काफी अच्छा खासा होल्डिंग है, which bring one kind of trust और कॉन्फिडेंस कि कंपनी का बिजनेस बेहतर है। इसके लिए इसके अंदर में लोगों ने स्टार्टिंग से ही डीआईआई ने इन्वेस्ट करके रखा है, क्योंकि उनको पता है कि मार्केट जब नीचे गिरेगा तो when they are suppose to average out for a good business, right. So this is one of the good business which I feel, अभी से नहीं पहले से एसजीएस का वीडियो आप जाके देख लेना, मैं तभी से मैं कह रहा हूँ कि अच्छा बिजनेस है, लेकिन एवरेज करना जरूरी है लॉन्ग टर्म के हिसाब से। Do not keep more than 5% of entire portfolio allocation, जिसका अगर 10 लाख का portfolio they can plan for 50,000 और 1 लाख के आसपास जो उनका, जो भी उनकी कैपेसिटी है, या 1 करोड़ का, so he can buy around 500 और 1000 quantity whatever he feels, right. So long term perspective के हिसाब से, क्योंकि 1500 करोड़ का ही सिर्फ कंपनी का मार्केट कैप है, 1600 करोड़ के आसपास हो जाएगा। नाउ लुक एट कंपनी का शेयर प्राइस जो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे ड्रॉ करके रखा है, तो ये आप देख रहे हो कितना हाई बनाया था, ऑलमोस्ट 550 का, फिर स्टॉक काफी नीचे आया था और बीच में मैंने यहाँ पे ये भी बताया था कि इसके अंदर में ब्रेकआउट हो सकता है, तो यहाँ से ब्रेकआउट हुआ था जून में, 2 जून को। उसके बाद स्टॉक के अंदर में डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न फॉर्म हुआ इस रेंज में, और सपोर्ट और रेजिस्टेंस है बाइपोलर इन नेचर। यहाँ से राइजिंग ट्रायंगल पैटर्न फॉर्म हो रहा है और वॉल्यूम यहाँ से दिख रहा है कि इंक्रीज हो रहा है, जो एवरेज वॉल्यूम है वो भी बढ़ता जा रहा है। सो यहाँ पे अच्छा खासा वॉल्यूम स्पुट हुआ या ब्रेकआउट हुआ है, तो जिसके वजह से अभी it's going to make a previous high जो 540 का इनका 550 का जो भी है।
This stock should be acquired when the market is near crash. One can acquire the stock again at a 460 or something level पे, लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव के हिसाब से। तो इस स्टॉक के अंदर में सिर्फ और सिर्फ आपको बिजनेस पे फोकस करना, बिजनेस बेहतर होने की वजह से इस स्टॉक को बाय किया जा सकता है। ट्रेड के हिसाब से इसके अंदर कोई चीज सेटअप नहीं हो रहा। ट्रेड का ऑलरेडी सेटअप यहाँ पे था जो चला गया, यहाँ पे था जो चला चु-, जा चुका है। इन्वेस्टमेंट के लिए इसके अंदर में थोड़ा सा वेट करना है और पेशेंट करने की जरूरत है कि ग्रेजुअली एक्वायर कीजिए। एक साथ ये सारा का सारा ये कंपनीज को बाय बिल्कुल मत कीजिए, भले कितनी भी अच्छा बिजनेस हो, कितना भी अच्छा बिजनेस क्यों ना हो, कभी भी वन गो में बाय बिल्कुल मत करो। अगर आपको लगता है कि आपने वेट कर सकते हैं 5 साल तो बाय करो, लेकिन मार्केट में आज तक कोई ऐसा मिला नहीं कि बाय करके 5 साल तक वेट करे। So always buy, whether it's Divi's laboratory या फिर आपका लॉरस लैब या पिरामल, जितनी भी अच्छी कंपनी लगती है आपको, don't buy at one go, right? They are under correction, all IT companies are under correction, so buy gradually. Okay, thank you so much. We'll connect on next video. Thank you so much.